अरे जल्दी चलो यार ये तु मार देकर मुझे ऊपर जा अब ये मुझे नहीं मार सकता है मार के दिखा हेलो गाइज थैंक्स फॉर 10 के सब्सक्राइबर्स तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपनी सर्वाइवल सिरीज तो जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब तो चलो यार हम लोग स्पॉन हो चुके हैं लेकिन ये क्या सीधे हमें पेड़ के उपर स्पॉन कर दिया लेकिन मेरे पास एक आइडिया है अगर मैं यह लगड़ी तोड़ना स्टार्ट करो तो मैं नीचे आराम से जा सकता हूँ अब मैं बनाने वाला हूँ वूर्ट्स के कुछ इंपॉर्टेंट टूल्स मुझे अभी अभी पता चला है कि माइनक्राप्ट में हमें भूग भी लग सकती है अब बारी है इस चिक की रहने दो यहाँ पे मुझे एक रवीन दिखी है यहाँ पे एक रवीन है जो कि थोड़ी बहुत छोटी है लेकिन काम हो जाएगा चलो नीचे कूते हैं और मैंने स्टोन माइन परना स्टार्ट कर दिया है क्योंकि उससे मुझे स्टोन की पेकेक्स बनानी है आईरन को माइन करने के लिए इस सेड मैंने आईरन देखा था यहाँ पे बहुत ही सारे आईरन है तो चलो इनको तोड़ते हैं गाईस देखते हैं यह कितने सारे हैं यहाँ पर भी मुझे कुछ आईरन दिख रहे हैं तो चलो इसको माइन करते हैं यहां पर कुछ कोल है उसको भी माइन कर लेते हैं फरनेस में स्मेल्ट करने के लिए या फिर टॉर्च बनाने के लिए अंधेरा होने वाला है और मैं नहीं चाता कोई भी मॉब आके मेरी बैंड बजा है इसलिए जल्दी यहां पर आइरन माइन करके चलते हैं मैं उपर आ चुका हूँ और यहां पर अंधेरे में ये चिकन क्या कर रही भाई जाके सो जाओ सई में सुला दिया रात हो रही है गाज लेकिन मेरे सोने के लिए कोई भी बैड नहीं है तो मुझे कोई सेव जगा धूरनी पड़ेगी मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना एक अंडरग्राउंड बेस्ट बना दिया जाए जिसके अंदर मैं मॉप्स भी बच सकता हूँ और डे होने का इंतजार भी कर सकता हूँ ओके तो मुझे लगता है इतनी जगा काफी होगी सबसे पहले फरनेस क्राफ करते हैं और उसके अंदर फूट को समेल्ट करते हैं अब हमारे पास इंतजार करने के लावा कोई चारा नहीं बचा है सुबह हो चुकी है गाईज अब उपर चलते हैं और एक विलेज धूड़ते हैं कि मुझे बैट चाहिए और मैं नहीं चाहता है मैं रात बर छुपूँ यहां पर एक विलेज दिख रहा है भाई साब तो चलो मैं विलेज के अंदर आ चुका हूँ और यहां पर मुझे ये वाले विलेजर चाचा जीन दिख रहा है अपदा नहीं है घर केंदर क्यों देखते हैं इतना गमंड अभाई तो अच्छी पासी मिल गई हैं तो किस boli किम घ्रकालाना मुस्तिने क्या है का सब्सक्राइब कर तक के ब Stream-الم कि लिभाटो तुम नहीं दोंने क्योंने हैं मैं Feau सब भागो और नहीं मुझे मार देगा यार कहां पर है भाइड ईर कंसे ऑपर जाओ अभीह मुझे नहीं नहीं मार सकता करें में भाउना हुस्वास नहीं कर सकता है एस्ट नहीं एस चएजी से भागना है भाग भाई-स-ब फिर से मुझे मार देगा ओके तो यहां पर ऊपर चढ़ते हैं और भाई साब वो पता ने इतना दूर क्या कर रहा है जब तक वो आएगा मैं अपनी आइरन की एक्स बना लेता हूं यह क्या अभी भी वहीं पर है लगता है मुझे जाके इसको ले आना पड़ेगा गाइस आरन आज तेरा आखरी दिनों का इस गाओं में जल्दी आजा आरन गॉलम हो गया खत्म मैं एक दूसरे विलेज में आ चुका हूं क्योंकि उस विलेज में मुझे अच्छी खासी लूट नहीं मिली थी सबसे पहले रिस्पॉंड पॉइंट सेट कर लेता हूं और देखता हूं इस गाओं में क्या-क्या अच्छी चीजें हैं तो चलो यार वो यहाँ पर भी आरन गॉलम लेकिन मैं इसको नहीं मारूंगा क्योंकि यह मेरा बंदा है इस चेस्ट में क्या है वो भाई साब तगड़ी लूट वहाँ पर उपर पहाड़ है और उपर कुछ विलेजर दिख करा इसका मतलब यह हुआ कि हम लोग एक स्नोव विलेज में आ चुके हैं मस्तवाइच चलो देखते मनाली का लुक कैसा लग रहा है नाइट होने से पहले मुझे अपने लिए घर बनाना पड़ेगा तो चलो सबसे पहले नीचे चलते हैं ओ बाई साब बच गया हमें सबसे इस वाले घर में चलते हैं देखते हैं यहां पर कोई बैड है कि नहीं ओके चलो गेट बन करो बाई ओके ऊपर चलते हैं यहां पर बैड है ना ओके गाई यहां पर कोई बैड नहीं है यह इस विलेज का सबसे लास्ट घर है मुझे लगता है इस घर में जरूर कोई बैड ह होगा तो चलो देखते हैं यहां बैड है लेकिन इस पर कोई सोय चलो भगाते हैं हम लोग अपना घर बनाने स्टार्ट कर देते हैं तो यहां पर सबसे पहले ब्लॉक लगाओ मैं अपना घर मीडियम साइज का बनाऊंगा ना ज्यादा चोटा अब तक हम लोग का इतना काम हो चुका है मैंने अब तक अभी इतने दिवाली बनाया है यहां पर अब कुछ स्लेप्स लगाने ओके कि यहां पर लगा दो और यहां पर लगाते क्या ओकेड लगाओ तो हम लोग का घर अल्मोस्त तयार हो चुका है बस नीचे के साइड में हमें कुछ वोट्स लगाने और बस तो हम लोग का घर अभी कुछ ऐसा दिखे रहे लेकिन बाद जागे यह इंप्रूव हो जाएगा यहां पर मुर्गी क्या कर रही है यहां पर चलो स्लेप लगाते तो चलो हम लोग अपना बचा हुआ काम भी कर लेते हैं नीचे वुडेन स्लैप लगा देते हैं जिस्चे हम लोग का घर और भी ओसम लगे यहां पर और लगा देते हैं और यह कौन है ओ भाई साब यह कां से आ गया रहे भाई साब बचाओ ओ भाई ओ गया है वो तो लेकिन वो मेरे घर में क्या कर रहा था बारिस हुए तो उसे मेरा गर ठिकाने के लिए मिला चलो भाई चला गया येस गाइस हम लोग का घर तयार हो चुका है तो चलो घर के अंदर चलते हैं और देखते हैं ये घर के अंदर से कुछ चीज तरीकी का दिकरा है गाइस कैसा लग रहा है कमेंट करके जरू बताना ये हम लोग का अभी पहला ही दिन था तो चलो ये घर बन गया तो गाइस आ अलगा कमेंट करके जरू बताना और अगर आपने मेरे डिस्कॉर्ट सर्वे जॉइन नहीं के तो जाके कर लो कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूला